फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ Gujarati स्पेशल Padvali Rotli की Recipe. बहुत ही आसान तरीके से ये रोटी बनके तैयार होती है। ये एकदम पतली और बहुत ही सॉफ्ट बनती है और स्पेशली आम रस के साथ इसे बनाकर खाया जाता है। मैं आज दो अलग-अलग प्रकार से कैसे ये padvali rotli बनके तैयार होती है उसकी Recipe शेयर करूँगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और हम फटाफट से padvali rotli बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हम एक बड़े बाउल में दो कप गेहूं का आटा लेंगे। नॉर्मल जो रोटी का आटा हम यूज़ करते हैं वही लेंगे। उसमें हम डालेंगे थ्री फोर चम्मच नमक का और एक से डेढ़ चम्मच तेल। अब इन सारी चीज़ों को हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे। और जनरली हम जो रोटी का आटा गूँथ के तैयार करते हैं वैसा ही नरम आटा गूँथ के तैयार करेंगे, लेकिन यहाँ पे हम थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालते जाएंगे और आटे को अच्छे से गूँथ लेंगे। हमारा आटा है वो परफेक्ट गूँथ के तैयार हो गया है। तो इसमें हम आधा चम्मच से भी थोड़ा तेल डालेंगे और फिर से आटे को हम अच्छे से गूँथ लेंगे। जब भी आप किसी भी प्रकार की रोटी बनाते हैं तो आटे की कंसिस्टेंसी है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होती है। अगर आटा आपका अच्छे से गूँथ के तैयार हुआ है तो आपकी रोटी बढ़िया ही बनती है। अब हमारा आटा है वो परफेक्ट गूँथ के तैयार हो गया है, तो इसको हम बीस मिनट के लिए ढककर सेट होने के लिए छोड़ देंगे। बीस मिनट बाद देख सकते हो कि आटा है वो अच्छे से सेट हो गया है। तो इसमें हम थोड़ा सा फिर से तेल डालेंगे। यहाँ पे मैं आधा चम्मच से भी थोड़ा कम तेल डाल रही हूँ और फिर से आटे को हम अच्छे से गूँथ लेंगे। यहाँ पे हमारा आटा है वो गूँथ के अच्छे से सॉफ्ट तैयार हो गया है। तो इसमें से थोड़ा सा पार्ट हम सेपरेट कर लेंगे और उसमें से पूरी की साइज़ की लुइया दो बना के साइड में रखेंगे और उस लुई को हम गेहूं के आटे में अच्छे से कवर कर लेंगे और उन दोनों लुइयों में से हम दो पूरियाँ बेल के तैयार करेंगे। यहाँ पे थोड़ी सी मोटी वाली पूरियाँ बन के तैयार होगी। इस तरह से हमें दोनों लुइयों में से दो पूरी बना के तैयार करना है। हम आज जो रोटी बना रहे हैं वो दो पड़ वाली रोटी बना रहे हैं, यानी कि दो लेयर में हमारी रोटी है वो बनेगी। अब दोनों पूरी में से जो एक पूरी है उसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल डाल लेंगे और इस तेल को हम अच्छे से पूरी के ऊपर स्प्रेड कर लेंगे और थोड़ा सा गेहूं का आटा इसके ऊपर छिड़केंगे। दूसरी पूरी है उसको पलट कर इस तरह से उसके ऊपर रख देंगे और फिर से रोटी को हम अच्छे से बेल लेंगे।
अगर ज़रूरत लगे तो आप यहाँ पे गेहूं का आटा थोड़ा सा बेलने के टाइम पे यूज़ कर सकते हो। इस तरह से हमें एकदम पतली रोटी बेल के तैयार करनी है। ये जो पड़ वाली रोटली बन के तैयार होती है वो बहुत ही पतली और बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होती है। उसको खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। इस तरह से हमें किनारियों से और बीच में से अच्छे से बेल कर रोटी को तैयार करना है। अब हम दूसरी तरीके से भी इस तरह से पड़ वाली रोटली बनाएंगे तो उसके लिए भी मैं यहाँ पे दो पूरी की साइज़ की लोइयाँ बना रही हूँ और उसे आटे में रख देंगे। अब हमारी जो आटा गूँथ के तैयार रखा है वो सूख न जाए, इसलिए इसको हम अच्छे से कवर करके ढककर रख देंगे। दूसरी तरफ मैंने एक तवी है वो मीडियम फ्लेम पर गरम करने के लिए रख दी थी, तो उस पर हम रोटी डाल लेंगे। रोटी की एक साइज़ पे हल्के बबल आए तब हम रोटी को पलट कर दूसरी तरफ साइड चेंज कर लेंगे और जब तीसरी तरफ आए तब हम इस तरह से कपड़े की मदद से हल्का हल्का प्रेस करते जाएंगे और रोटी को मीडियम और लो फ्लेम पर अच्छे से पका लेंगे। ध्यान रखें कि यहाँ पे हमें बिल्कुल ही हाई फ्लेम या फिर एकदम लो फ्लेम पे रोटी को नहीं बनाना है, बाकी रोटी है वो जल जाएगी या कड़क हो जाएगी। आप देख सकते हो कि हमारी रोटी है वो एकदम परफेक्ट बन के तैयार हो गई है। तो इसके दोनों लेयर हम इस तरह से अलग कर लेंगे। ध्यानपूर्वक आप अलग करिएगा क्योंकि ये रोटी बहुत ही गर्म अंदर से होती है, एकदम गर्म स्टीम अंदर से निकलती है। अब इस तरह से हम रोटी की दोनों साइड पे घी लगा लेंगे। तो हमारी यहाँ पे परफेक्ट Gujarati Padvali Rotli बनके तैयार है। आप देख सकते हो कि ये एकदम पतली और सॉफ्ट बनके तैयार हुई है। तो इसको हम एक प्लेट में रख देंगे और इस तरह से हम सारी रोटियां बना के तैयार करेंगे। मैं अब दूसरे टाइप से आपको padvali rotli बनाना सिखाती हूँ। हमने यहाँ पे दो पूरी की लोइयाँ बना के तैयार की है। उस लोई को हम आटे से कवर कर लेंगे और हाथों की मदद से इस तरह से इसको थोड़ा सा दबा लेंगे। अब एक लोई के ऊपर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और ऑयल को हम अच्छे से लोई के ऊपर स्प्रेड कर लेंगे। उसके ऊपर थोड़ा सा आटा छिड़केंगे और दूसरी लोई को उसके ऊपर प्रेस कर लेंगे। फिर दोनों लोइयों को हम गेहूं के आटे में अच्छे से रगड़ कर इसको इस तरह से रोटी का शेप दे देंगे। अच्छे से इसको बेल लेना है।
और जितना आटा आप यहाँ पे लोगे उस तरह से आपकी रोटी है वो गोल गोल घूम के तैयार होगी। जब आप यहाँ पे ज़रूरत लगे तब गेहूँ का आटा यूज़ कर सकते हो। तो इस तरह से हमें एकदम परफेक्ट पतली वाली रोटी बेल कर तैयार करनी है। इसकी किनारियों से लेके बीच में भी हमें अच्छे से बेलना है। आप देख सकते हो एकदम पतली हमारी रोटी बेल के तैयार हो गई है। तो मीडियम गरम तवे पर, मीडियम फ्लेम पर हम इसे सेक लेंगे। एक साइड हल्के से बबल आ जाए तब इस रोटी की दूसरी साइड चेंज करेंगे। इस तरह रोटी को हम घुमाएंगे ताकि एक साइड से जल ना जाए। और आप इस तरह से पलट कर रोटी को देख भी सकते हो कि दूसरी साइड भी थोड़े से बबल आ गए कि नहीं। आप देख सकते हो गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है तो हम साइड चेंज कर लेंगे और एक रुमाल की मदद से हल्का सा प्रेस करेंगे और दूसरी साइड से भी इस तरह से सेक लेंगे। इस तरह हमें गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और अच्छे से हमें दोनों तरफ से रोटी को सेक लेना है। यहाँ पे ध्यान रखिए कि रोटी है वो मीडियम फ्लेम पर ही हमें सेकनी है, ना ही लो गैस करना है ना ही हाई करना है। इस तरह से हमने सारी रोटियाँ बना के तैयार करी है। इसके दोनों पड़ है यानी कि दोनों लेयर है वो अच्छे से झटपट से एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं। और आप यहाँ पे दोनों पड़ के ऊपर घी लगा के सारी रोटियों को तैयार कर सकते हो। और रोटी को लंबे समय तक सॉफ्ट रखने के लिए आप डिब्बे में रखते हो या फिर किसी कैसरोल में रखते हो तो उसमें एक कॉटन का कपड़ा या रुमाल रख दीजिए और सारी रोटियों को उस कपड़े में लपेट कर डिब्बे या कैसरोल को बंद करके रखेंगे तो आपकी रोटी है वो लंबे समय तक सॉफ्ट और फ्रेश रहती है। तो इस तरह से हमारी Gujarati स्टाइल Padvali Rotli बनके तैयार है। स्पेशली ये आम रस की सीज़न में बना के खाया जाता है। ये बहुत ही पतली और सॉफ्ट बन के तैयार होती है, आप देख ही सकते हो। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप भी घर पर ये padvali rotli ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको ये रोटी की recipe कैसी लगी। मेरी ये वीडियो और recipe अच्छी लगे तो मेरे इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, channel को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.